नमस्कार, Edusat Lecture में आप सबका स्वागत है। मित्रों, आज हम लोग चर्चा करेंगे Hindi साहित्य पर और ख़ास करके ही स्वतंत्रोत्तर भारत में Hindi साहित्य के पुरोधा और प्रसिद्ध कवि Raghuvir Sahay के बारे में, उनके जीवन, उनके उनके कविता संग्रह और उसमें व्यक्त प्रवृत्तियों के बारे में बातचीत करेंगे। और इस पर चर्चा के लिए स्टूडियो में हैं Dr. Satya Prakash Singh. आप दिल्ली विश्वविद्यालय के कॉलेज में Hindi पढ़ाते हैं, कई पत्र पत्रिकाओं में लिखते रहते हैं, विविध मुद्दों पर अपनी बात को मजबूती से रखते हैं। साथ ही Hindi लेखन की क्या प्रक्रिया होनी चाहिए उस पर भी एक इनकी अपनी पकड़ है। कौन-कौन सी प्रवृत्तियाँ स्वतंत्र भारत में पनपी है उसको भी एक, एक प्रखर दृष्टि से देखते हैं। तो निश्चित तौर पर इनका ज्ञान अनुभव हम लोग को आज Raghuvir Sahay के लिखे हुए कविता संग्रह को समझने और उसमें व्यक्त प्रवृत्तियों को समझने में सहायक साबित होगा। इस उम्मीद के साथ डॉक्टर सत्यप्रकाश जी को आमंत्रित करते हैं कि आप अपना व्याख्यान शुरू करें। Welcome.
धन्यवाद अमरेंद्र जी। हाँ, <clears throat> जैसा कि अमरेंद्र जी ने बताया कि हम Raghuvir Sahay की काव्य प्रवृत्तियों पर बात करने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले एक बार Raghuvir Sahay के रचना कर्म के बारे में थोड़ा सा देख लें। Raghuvir Sahay का जन्म 1929 में हुआ था और उनका निधन 1990 में। Raghuvir Sahay ने लगभग 1950 के आसपास नवजीवन दैनिक से पत्रकारिता की शुरुआत की। प्रतीक का सहायक संपादन 1951 में किया। आकाशवाणी में समाचार विभाग में वो चार साल तिरपन से सत्तावन तक रहे और अज्ञेय के साथ मिलकर उन्नीस सौ उनसठ में उन्होंने वाक पत्रिका निकाली जो त्रैमासिक थी। इसके बाद दोबारा आकाशवाणी में संवाददाता के रूप में आए, जिसमें उन्होंने उन्नीस सौ उनसठ से उन्नीस सौ तिरसठ तक काम किया। उन्नीस सौ तिरसठ से उन्नीस सौ अड़सठ तक वो नवभारत टाइम्स में चले गए और फिर उसी की पत्रिका का संपादन 1970 से 1983 तक, जिसका नाम दिनमान था, का किया। 1983 में उन्हें दोबारा नवभारत टाइम्स में भेजा जाने लगा और शायद इससे क्षुब्ध भी थे Raghuvir Sahay और उन्होंने नवभारत टाइम्स समूह से त्यागपत्र दे दिया और 1990 में जब उनकी मृत्यु हुई तब तक स्वतंत्र रूप से लेखन करते रहे, जिसे हम आज की भाषा में फ्रीलांसिंग कहते हैं।
Raghuvir Sahay के <clears throat> जो प्रसिद्ध कविता संग्रह हैं वो तो सीढ़ियों पर धूप में से शुरू होते हैं, लेकिन Raghuvir Sahay की कविताएं अज्ञेय द्वारा संपादित दूसरे तार सप्तक में उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित हुई, जिसमें उनकी चौदह कविताएं थीं। सीढ़ियों पर धूप में उन्नीस सौ साठ में इनका कविता संग्रह आया और जिसे विपक्ष की कविता, जिस संग्रह से उनको विपक्ष के कवि का नाम मिला आत्महत्या के विरुद्ध, वो उन्नीस सौ सड़सठ, हंसो हंसो जल्दी हंसो उन्नीस सौ पचहत्तर, लोग भूल गए हैं उन्नीस सौ तिरासी, कुछ पते कुछ चिट्ठियाँ उन्नीस सौ नवासी और एक समय था मरणोपरांत उनके डॉक्टर सुरेश शर्मा ने संपादित की उन्नीस सौ पंचानवे में। उनके प्रमुख कहानी संग्रह हैं सीढ़ियों पर धूप में उन्नीस सौ साठ, जिसमें जैसा कि स्लाइड में आपने देखा होगा कि उनकी कविताएं भी, कविताएं और कहानियां एक साथ संकलित हुई थी। रास्ता इधर से है उन्नीस सौ बहत्तर, जो आदमी हम बना रहे हैं उन्नीस सौ बयासी। निबंध और टिप्पणियां जो बेसिकली पत्रकारिता कर्म के सहारे और साहित्य समीक्षाओं के सहारे हमारे सामने आती हैं, उसमें दिल्ली मेरा परदेश उन्नीस सौ छिहत्तर, लिखने का कारण उन्नीस सौ अठहत्तर, उबे हुए सुखी उन्नीस सौ तिरासी, वे और नहीं होंगे जो मारे जाएंगे उन्नीस सौ तिरासी, भंवर लहरें और तरंग उन्नीस सौ तिरासी, शब्द शक्ति उन्नीस सौ तिरासी अर्थात उन्नीस सौ चौरानवे। मित्रों, Raghuvir Sahay ने कविता की शुरुआत उन्नीस सौ छियालीस में की थी, लेकिन उनकी जो पहली कविता प्रकाशित हुई वो आजकल पत्रिका में उन्नीस सौ सैंतालीस में प्रकाशित हुई थी, आदिम संगीत। और लगभग वहीं से उनकी कविताओं का पाया जाना शुरू होता है। लेकिन Raghuvir Sahay की पहचान जहां बनती है वो उन्नीस सौ इक्यावन में आए तार सप्तक से बनती है। तार सप्तक जिसे अज्ञेय ने संपादित किया था और जैसा भी मैंने थोड़ी देर पहले कहा कि उसमें Raghuvir Sahay की चौदह कविताएं उनके वक्तव्य के साथ प्रकाशित हुई थीं और वहीं से नए कवि के रूप में Raghuvir Sahay की पहचान बनती है। नई कविता का जो दौर उन्नीस सौ चौवन से शुरू होता है और जिसमें अनुभूति की प्रामाणिकता का मंत्र लेकर बहुत सारे कवि नए कवि के रूप में सामने आते हैं। उसमें Raghuvir Sahay इस नए मंत्र के साथ आते हैं कि हम तो सारा का सारा लेंगे जीवन, कम वाली बात न हमसे कहिए। तो जो नई कविता, विविध मना स्थितियां की कविता थी, Raghuvir Sahay उसको अनिवार्य रूप से सारे के सारे जीवन से जोड़ते हैं। 1960 में Raghuvir Sahay का पहला कविता संग्रह सीढ़ियों पर धूप में प्रकाशित होता है, जिसकी भूमिका अज्ञेय जी ने लिखी थी। उस पुस्तक में विषय वैविध्य दिखाई पड़ता है और ये Raghuvir Sahay की कविता की पहली प्रवृत्ति है। उन्होंने पत्नी पर कविता लिखी, प्रेम पर कविता लिखी, रंग पर कविता लिखी, वसंत पर कविता लिखी, रुमाल पर कविता लिखी। उन उन विषयों को कविता का विषय बनाया जिसे आमतौर पर अति सामान्य समझकर छोड़ दिया जाता है। Raghuvir Sahay ने न केवल उन अति सामान्य विषयों पर कविता लिखी, बल्कि बहुत सामान्य सामान्य से विवरण भी दिए। जैसे उनकी रुमाल कविता में वो अपने उस रुमाल को याद करते हैं जिससे उन्होंने पेन की निब पोंछी थी, जिससे उन्होंने जूते साफ किए थे। अति सामान्य के प्रति इतनी जागरूकता बाद में Raghuvir Sahay को अनिवार्य रूप से सामान्य जन की चिंताओं से जोड़ता है। हालांकि इस कविता में बेसिकली आशा और उल्लास की कविताएं हैं। निश्चित तौर पर मुझे लगता है जिसमें दो बातें प्रभावी भूमिका निभा रही होंगी। एक तो देश की स्वतंत्रता, जिसने निश्चित रूप से कवियों के मन में, युवाओं के मन में एक आशा और एक उत्साह का वातावरण पैदा किया था। और दूसरे Raghuvir Sahay की उम्र, जो कविताएं वो बनाते हैं वो एक खास, उनमें से कुछ कविताएं, सारी नहीं, एक खास रोमानी प्रवृत्ति लिए हुए भी आती हैं। स्वच्छंदता की प्रवृत्ति भी उस शुरुआती दौर की कविताओं में पाई जाती है। जैसे एक कविता है उनकी, अगर कहीं मैं तोता होता। तोता होता होता तो फिर होता क्या, बस तोता होता, तोता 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 तोता, तो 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 ताता ताता, बोल पट्टे सीताराम। तो उस दौर की जो एक स्वच्छंद प्रवृत्ति थी, उस दौर की जो एक रोमानियत थी, वो Raghuvir Sahay की शुरुआती कविताओं में प्रवेश करती है। और उसी शुरुआती कविता में प्रेम, प्रकृति की बहुत सारी कविताएं Raghuvir Sahay लिखते हैं, जिसको कुछ लोग उत्तर छायावादी प्रभाव भी कहते हैं, कुछ लोग रोमानी प्रवृत्ति भी कहते हैं। लेकिन इन सबके बीच में जो एक बात रेखांकित करने वाली है वो ये कि उन कविताओं के माध्यम से भी Raghuvir Sahay यथार्थ के प्रति उन्मुख दिखाई देते हैं, यथार्थ के प्रति जागरूक दिखाई देते हैं। वो रोमानियत छायावादी किस्म की रोमानियत नहीं है, उसमें एक यथार्थ है। जैसे जब ही पानी बरसता है एक कविता है, और जब ही पानी बरसता है उन्हें घर की याद आती है। केवल इसलिए नहीं कि घर में पत्नी है, प्रिया है, बिरहनी है, वो इसलिए कि घर के कमरों और कोठरियों पर एक छत है। तो Raghuvir Sahay के जीवन संघर्ष से जो एक संदर्भ पैदा होता है वो उनकी शुरुआती कविताओं में बहुत जल्दी ही आना शुरू हो जाता है, जो सीढ़ियों पर धूप में कविता संग्रह में आया है। इतना ही नहीं, जनजीवन की जो विवशताएं हैं, जो दंश हैं, उसका भी शुरुआती दर्शन हमें उन कविताओं में दिखाई पड़ता है। ठीक, जैसे एक कविता है कि यह कील रोज कहाँ कहाँ से निकल आती है। तो ये कविताएं अनिवार्य रूप से Raghuvir Sahay Raghuvir Sahay की कविता को यथार्थ से जोड़ती हैं और उन कविताओं की भूमिका तैयार करती हैं जिनके लिए Raghuvir Sahay मुख्य रूप से जाने जाते हैं। Raghuvir Sahay की दूसरी काव्य प्रवृत्ति है राजनीतिक व्यवस्था से मोहभंग, और यहाँ Raghuvir Sahay की वो कविताएं बनती हैं जिसके लिए Raghuvir Sahay मुख्य रूप से जाने जाते हैं, जिसके लिए उन्हें विपक्ष का कवि कहा जाता है, राजनीतिक चेतना का कवि कहा जाता है, और जिसके लिए रामस्वरूप चतुर्वेदी कहते हैं कि Raghuvir Sahay की कविताएं पहली बार संसद में प्रवेश करती हैं और वह भी विपक्ष के द्वार से।
लेकिन इन कविताओं की मेकिंग जहाँ शुरू होती है उसके लिए ज़रूरी है कि हम उन्नीस सौ सैंतालीस और उसके थोड़े बाद के समय को जान लें, क्योंकि Raghuvir Sahay की सारी महत्वपूर्ण कविताएं वहीं बनती हैं और इस संदर्भ के बीच बनती हैं कि जनता के स्वप्न क्या थे, उनकी आकांक्षाएं क्या थीं और वर्तमान का यथार्थ क्या है। रजनी कोठारी ने अपनी शोध पुस्तक भारतीय राजनीति कल आज कल, कल आज और कल में इस बात को रेखांकित किया है कि आज़ादी के तुरंत बाद जो नया अभिजन आया उसका पुराने अभिजनों से कोई खास विरोध नहीं था। परिणाम स्वरूप उसने स्थितियों को बदलना बहुत ज़रूरी नहीं समझा। देश आज़ाद हुआ, बावजूद इसके संस्थाएं वहीं रहीं, काम करने वाले लोग वही रहे और काम करने के तरीके वही रहे। एक और पुस्तक जो कि बेसिकली शोध पुस्तक है, जिसको जावेद आलम ने लिखा है, लोकतंत्र के तलबगार। उस बात में, उस पुस्तक में उन्होंने इस बात को रेखांकित किया है कि अभिजनों की वर्गीय और जाति स्थितियां, उनके पूंजीवादी रुझान आज़ादी के समय जनमानस के आवेगों के सामने शिथिल पड़ गए थे और वो समझौता करने को विवश थे। तो आज़ादी के समय सामान्य जन का अभिजनों का एक संबंध बनता है, लेकिन आज़ादी के बाद जब उस अभिजन के हाथ में सत्ता आई तो उसने अपनी वर्गीय स्थिति के हिसाब से काम करना शुरू किया और पूंजीवादी प्राथमिकताओं को आगे बढ़ाया। एक और राजनीतिक पुस्तक का जिक्र करते हैं, किशन पटनायक ने लिखा है भारतीय राजनीति पर एक दृष्टि। उस पुस्तक में किशन पटनायक इस तथ्य को रेखांकित करते हैं कि आज़ादी के तुरंत बाद का जो शासन है उसका संघर्ष पूंजीवाद के खिलाफ था ही नहीं, उसका सारा संघर्ष सामंतवाद के खिलाफ था और वो अदृश्य रूप से पूंजीवाद को विकसित करने का ही कौशल था। उसने सामंतवाद को वहीं तक समाप्त किया जहां तक या जहां से पूंजीवाद के विकास का पथ प्रशस्त हो सके। अब हम इन तीनों पुस्तकों के इन तीनों वक्तव्य से एक अर्थ निकालते हैं, वो ये कि आज़ादी के तुरंत बाद शासन अभिजनों के हाथ में गया, जिनकी अपनी वर्गीय प्राथमिकताएं थीं, पूंजीवादी प्राथमिकताएं थीं। सामंतवाद को वहीं तक खत्म किया गया जहां तक पूंजीवाद का, जहां से विकास संभव हो सके, अर्थात सामंतवाद को भी बचाए रखा गया और पूंजीवाद को भी बचाए रखा गया। यहीं इसी विडंबना में यहीं कहीं Raghuvir Sahay की वो महत्वपूर्ण कविताएं बनती हैं जो उनके स्थायी महत्व का कारण है, जिसकी एक झलक धर्मवीर भारती अपने गीत नाटक अंधा युग में देते हैं, जिसमें वो कहते हैं कि शासक बदले, स्थितियां वही रही। राजा के बदलने से प्रहरियों की ज़िंदगी पर कोई खास असर नहीं पड़ा। या जिसको Raghuvir Sahay के ही मित्र और समान धर्मा कवि कुंवर नारायण इस तरह से व्यक्त करते हैं कि अच्छा हुआ दोस्त, तुम अब के तबादले में बड़े अफसर में तब्दील हो गए, लेकिन बाकी चीज़ें जो तब्दील होनी थी वही की वही और वहीं की वहीं। तो शासक बदले, तंत्र बदला, लेकिन स्थितियां वही रही, क्योंकि वर्तमान अभिजन ने उस तंत्र को बनाए रखना अपनी वर्गीय स्थिति के हित में ज़्यादा बेहतर समझा। और ऐसे में प्रश्न उठता है गांधी के उस आखिरी आदमी का, उसकी समस्याओं का, उसके भूख और भयमुक्त जीवन का, उसकी स्वतंत्रता का, जिसको Raghuvir Sahay अपने आत्महत्या के विरुद्ध काव्य संग्रह में आवाज़ देते हैं कि 20 वर्ष खो 20 वर्ष खो गए इस भर में उपदेश में, एक पूरी पीढ़ी जन्मी पली पुसी क्लेश में और बेगानी हो गई अपने ही देश में। वो अपने ही तंत्र में, अपने ही लोगों के बीच में बेगाने कर दिए गए लोगों की व्यथा को Raghuvir Sahay की कविता केंद्र में लेकर आती है।
वो लिखते हैं कि गांव-गांव में जन-जन को दिया विश्वास नेक राम नेहरू ने कि अन्याय आराम से होगा, आम राय से होगा, नहीं तो कुछ नहीं होगा गांव का। मतलब व्यवस्था ऐसी बना दी गई है कि या तो अन्याय होगा या कुछ नहीं होगा। काम करने के इन अमानवीय तरीकों को Raghuvir Sahay की कविता पकड़ती है और उस काम से पैदा होते दहशत और आतंक को अपनी कविता की मुख्य विषय वस्तु बनाती है। तो Raghuvir Sahay की वो कविताएं जो राजनीति से मोहभंग की कविताएं हैं, वो Raghuvir Sahay के महत्व का स्थायी कारण है। Raghuvir Sahay की दूसरी काव्य प्रवृत्ति है सामाजिक सरोकार। हालांकि ये बड़ा वेग सा टॉपिक होता है, हर रचनाकार समाज से ही चेतना ग्रहण करता है और समाज की ही बात लिखता है, तो ये हर किसी के बारे में भी चस्पा दिया जाता है कि हर रचनाकार का एक सामाजिक सरोकार होता है, लेकिन Raghuvir Sahay का सामाजिक सरोकार थोड़ा अलग सा था। अपने समय के दहशत और आतंक को तो Raghuvir Sahay पकड़ते ही थे, उससे ज़्यादा महत्व Raghuvir Sahay का यहाँ बनता है जब वो अपने समय में काम कर रही सत्ता के चरित्र और उसके काम करने के तरीकों का उद्घाटन करते हैं। देखिए, जैसी व्यवस्था है या जैसी व्यवस्था होती है उसका असर उस समय के साहित्य पर, कलाओं पर, विचार पर पड़ता ही पड़ता है, स्थापत्य पर पड़ता है। उसका एक उदाहरण हम लोग ऐसे ले सकते हैं कि मुगल काल के शुरुआती दौर में जब असुरक्षा का वातावरण था तो उसकी निर्मिति चांदनी चौक है, और उस शासन की निर्मिति जिसका सूरज नहीं डूबता उसकी निर्मिति कनॉट प्लेस है। उनकी खिड़कियां, उनकी दरवाजों की भव्यता से उस व्यवस्था और उसका असर, उसके बारे में जानकारी प्राप्त की जा सकती है। तो ये हमेशा होता है, व्यवस्था जैसी होती है उसका प्रभाव दिखाई पड़ता है।
Raghuvir Sahay की कविता उस प्रभाव को पकड़ने की कोशिश करती है और बहुत चालाकी से काम कर रहे सत्ता समीकरणों को हमारे सामने प्रस्तुत करती है। जैसे Raghuvir Sahay की एक कविता है साइकिल रिक्शा, जिसमें उन्होंने विज्ञान की तार्किकता पर प्रश्न चिन्ह लगाया है। साइकिल रिक्शा विज्ञान की देन है, लेकिन विज्ञान ने भी साइकिल रिक्शा को इस तरीके से बनाया कि एक आदमी जानवर की तरह या कहें घोड़े की तरह उछल उछल कर सवारी खींचने को विवश है। तो विज्ञान जैसा मानवीय और तार्किक विषय भी व्यवस्था के चंगुल में कैसे फंसता है, ये Raghuvir Sahay की कविताएं बहुत संजीदगी से हमारे सामने प्रस्तुत करती हैं। वो कहते हैं कि आओ 21वीं सदी के इंजीनियर इजाद साइकिल रिक्शा ऐसी करें जिसमें सवारी और घोड़ा अगल बगल तफरीहन बैठे हों। तो अमानवीयता के बहुत सूक्ष्म तरीकों की पड़ताल Raghuvir Sahay की कविता करती है। उन सूक्ष्म तरीकों की पड़ताल जो आमतौर पर सामान्य कवि छोड़कर आगे बढ़ जाता है। और जिस चीज़ को मैंने शुरू में कहा कि अति सामान्य की तरफ, अति सामान्य की तरफ जो उनका रुझान है, अति सामान्य से जुड़े जो विवरण हैं जो शुरुआती दौर में उनकी कविता में आते हैं, वही पक कर Raghuvir Sahay को बहुत सामान्य ढंग से काम कर रहे इन सूक्ष्म अमानवीयताओं के पकड़ने के लिए प्रेरित करते हैं। और ऐसी व्यवस्था में रामलाल का पैर कुचला जाना स्वाभाविक है, जिसके बारे में अपनी कविता में Raghuvir Sahay कहते हैं कि रामलाल कुचला हुआ पैर घसीट कर चलता है। और रामलाल ही क्यों, गोबरे, मैकू, भोला, नरेन सभी इस व्यवस्था में मरने को विवश हैं। बहुत संभव है कि उनकी प्रत्यक्ष रूप से हत्या ना की जाए, लेकिन उन्हें बेरोजगार करके, उन्हें उनकी भाषा से काटकर उन्हें मौत की तरफ ढकेला जाए। तो मौत के कितने रूप हो सकते हैं, उसके कितने डायमेंशंस, कितने आयाम हो सकते हैं, और ये सत्ता व्यवस्था कितने डायमेंशंस और कितने आयामों के साथ, कितनी परतों और कितनी सलवटों में काम करती है, Raghuvir Sahay की कविता इस चीज़ को तो रेखांकित करती है। और सम का और आज़ादी के बाद की कविताओं में शायद बहुत पुख्ता तरीके से प्रस्तुत करती है।
इसका, इस अमानवीयता का एक संदर्भ और है जो हंसो हंसो कविता संग्रह में आ, <clears throat> सड़क पर टरक नामक कविता में उभर कर सामने आता है। Raghuvir Sahay उस कविता में जिक्र करते हैं कि दुबले पतले और बोदे आदमी को टरक का डर नहीं लगता, जिसका संदर्भ है जीवन से उदासीनता। उसी कविता में Raghuvir Sahay ये कहते हैं कि अब मोटर गाड़ियाँ पहले से ज़्यादा हैं और ज़्यादा तेज चलती हैं, अब सड़क पर मरे हुए कुत्ते ज़्यादा मिलते हैं, यानी हृदयहीनता। ये व्यवस्था का रिफ्लेक्शन है। ये संभव है ही नहीं कि व्यवस्था मानवीय हो और चीज़ें बहुत आसानी से चलती रहें। जिस तरह की व्यवस्था अभिजनों ने बनाई, जो पूंजीवादी नव उदारवादी व्यवस्था है, उसमें इस तरह की हृदयहीनता और जीवन से उदासीनता होनी ही होनी है। और Raghuvir Sahay इस चीज़ को पकड़ते हैं और मजबूती से न केवल रेखांकित करते हैं बल्कि इसके प्रतिपक्ष में अपनी कविताएं रचते हैं। इसीलिए Raghuvir Sahay को प्रतिपक्ष का कवि भी कहा जाता है। Raghuvir Sahay की कविता का जो बड़ा गुण और एक जो प्रवृत्ति है वो है लोकतांत्रिक विचारभूमि की कविता। इसे हम तीन स्तरों पर समझ सकते हैं। Raghuvir Sahay लोकतांत्रिक सेटअप के कवि हैं। ठीक उसी तरह से जिस तरह से अज्ञेय के बारे में कहा जाता है कि वो व्यक्ति स्वातंत्र्य के कवि हैं, मुक्तिबोध के बारे में कहा जाता है वो मार्क्सवादी कवि हैं, उसी तरीके से Raghuvir Sahay लोकतांत्रिक सेटअप के कवि हैं। और ये बात तीन बातों से स्पष्ट रूप से उनके काव्य से उभरती है। Raghuvir Sahay का निरंतर संघर्ष अकवितावादियों से चलता रहा है। अकवितावाद एक साहित्यिक प्रवृत्ति है जो हर चीज़ की निस्सारता और विरोध के रूप में हमारे सामने आती है। Raghuvir Sahay कहते हैं कि अकवितावादियों का जो विद्रोह है, जो विरोध है, वो व्यवस्था परिवर्तन के लिए विरोध नहीं है, बल्कि वो विरोध इसलिए है कि कहीं व्यवस्था परिवर्तन ना हो जाए और उनकी जो वर्गीय और जातीय स्थिति है कहीं वो खतरे में ना पड़ जाए।
और इसलिए अकवितावादी जीवन की निस्सारता, जीवन से पलायन, सब चीज़ सड़ी हुई है, सब चीज़ बेकार है, इस तरह की बातें करते हैं। जैसे धूमिल कहते हैं कि हर ईमानदारी का एक चोर दरवाज़ा है जिसका रास्ता संडास की बगल से गुजरता। और इस तरह से वो ईमानदारी जैसी प्रवृत्ति पर भी प्रश्न चिन्ह लगा देते हैं। वो ये कहते हैं कि मुझे अपनी कविताओं के लिए दूसरे लोकतंत्र की ज़रूरत है। या जगदीश गुप्त इतिहासंता में कहते हैं कि मुझे तानाशाही से लगाव है, लोकतंत्र के रिरियाते हुए गीदड़ से नहीं। तो एक तरह से व्यवस्था का, तंत्र का और पूरे सेटअप के नकार की कविता है अकविता। और उसकी मूल प्रवृत्ति है पलायनवाद, जो धूमिल की पंक्तियों से गुजरती है कि मुझे अपनी कविताओं के लिए दूसरे लोकतंत्र की ज़रूरत है। Raghuvir Sahay का मानना है कि ये सारे फतवे समस्या से भागने के फतवे हैं। आप मनुष्य हैं, आप जिस समाज में पैदा किए जाते हैं, आपका उसके प्रति एक कर्तव्य है। अकवितावाद उस कर्तव्य से भागता है। अकवितावाद की जो दूसरी प्रवृत्ति है वो विद्रोह का दिखावा तो करती है, परिवर्तन का दिखावा तो करती है, आमजन के लिए संघर्ष का दिखावा तो करती है, लेकिन आक्रमण भी करती है तो समाज के एक दबे कुचले हिस्से स्त्रियों पर, जिसकी पूंछ उठाई मादा पाया। ये अकवितावादी कवियों का एक सेटअप है और Raghuvir Sahay इस सेटअप को जब रीड करते हैं तो उन्हें लगता है कि इस तरह की मानसिकता से संघर्ष किया जाना बहुत ज़रूरी है। और Raghuvir Sahay ताउम्र अपने लेखों के माध्यम से, कविता के माध्यम से इस तरह की मानसिकता से संघर्ष करते हैं। Raghuvir Sahay का एक समानांतर संघर्ष नक्सली विचारधारा से भी रहा है। नक्सलवाड़ी के आसपास Hindi कवियों में या कहें कि साहित्यकारों का एक बड़ा वर्ग नक्सलवादी विचारों से प्रभावित होता है और सशस्त्र क्रांति के बल पर सत्ता को बदलने का स्वप्न प्रस्तुत करता है। Raghuvir Sahay, ये ठीक है कि वो मानते थे कि लोकतंत्र ने हमें, जैसा कि उन्होंने आत्महत्या के विरुद्ध जो कविता संग्रह है उसके वक्तव्य में इस बात को कहा है कि लोकतंत्र ने हमें शानदार आदमी और कुत्ते की मौत के बीच और कुत और कुत्ते की मौत के बीच चांप लिया है। बावजूद इसके वो ये मानते थे कि लोकतंत्र का कोई विकल्प नहीं है। और वो जब लोकतंत्र के विरुद्ध एक पूरी बयार चल रही थी, Raghuvir Sahay लोकतंत्र में आस्था प्रस्तुत करते हैं, प्रकट करते हैं और वहाँ पर टिके रहते हैं। Raghuvir Sahay को अपनी कविताओं के लिए दूसरे प्रजातंत्र की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि एक व्यक्ति के तौर पर, एक नागरिक के तौर पर, एक कवि के तौर पर वो अपनी जिम्मेदारी महसूस करते हैं, जो जिम्मेदारी उनकी गांधी के आखिरी आदमी के प्रति बनती है, जो एक नागरिक होने के नाते उनकी समाज के प्रति बनती है, जो एक पत्रकार, साहित्यकार और एक राजनीतिकर्मी होने के नाते समाज के प्रति बनती है। और ऐसी स्थिति में समाज से पलायन करके रास्ता नहीं निकाला जा सकता है। और तीसरी चीज़ है लोकतांत्रिक विचारधारा का समर्थन। Raghuvir Sahay ने, ये ठीक बात है कि लोकतंत्र तार्किक ढंग से काम नहीं कर रहा, उसकी चिंता उनकी कविता में है। शक्ति का लगातार केंद्रीकरण हो रहा है, इसकी चिंता उनके काव्य में मिलती है। वर्तमान व्यवस्था में जीवन अमानवीय हो रहा है, इसकी चिंता उसके काव्य में मिलती है। बावजूद इसके वो ये मानते हैं कि इसी व्यवस्था में इस राजनीति की प्रति राजनीति पनपेगी और इस भीड़ों के समाज का, भीड़ वो जनता के उस हिस्से को कहते हैं जिसमें राजनीतिक चेतना का अभाव है, तो इस भीड़ों के समाज को बदलने का एकमात्र रास्ता राजनीति है। वही मनुष्य के जीवन को बेहतर और सुंदर बनाए रख सकती है। तो उस दौर में जब एक चलन सा था कि लोकतंत्र को आते जाते ठोकर मारो, वो कभी लोकतंत्र में आस्था रखता है और उसमें विश्वास बनाए रखता है। अच्छा, इतना ही नहीं, Raghuvir Sahay की कविता Hindi कविता में लोकतंत्र का समावेश भी करवाती है।
देखिए, कोई साहित्यकार बड़ा है इस बात को कहने के, साबित करने के अपने अपने कई पैमाने हो सकते हैं, लेकिन एक पैमाना ये भी हो सकता है कि वो अपने आसपास की सच्चाई को और उसमें व्यक्त जीवन को कितनी सूक्ष्मता और गंभीरता के साथ पकड़ता है। ये बड़ी आश्चर्य की बात है कि Hindi कविता में, स्वातंत्र्योत्तर Hindi कविता में खास तौर से जाति के प्रश्न को उस रूप में किसी कवि ने उठाया ही नहीं जिस रूप में Raghuvir Sahay उठाते हैं। मानो जाति कोई समस्या हो ही नहीं। कहानियों में उसका गंभीर चित्रण मिलता है, उपन्यासों में जाति और उससे उपजी समस्याओं का गंभीर चित्रण मिलता है, लेकिन कविताओं में नहीं मिलता है। जाति के प्रश्न को रचनाकारों ने हाशिए का प्रश्न बना रखा था, Raghuvir Sahay उस प्रश्न को केंद्र में लेकर आते हैं और कविता के कलेवर को ज़्यादा लोकतांत्रिक बनाते हैं। लोग लोग मार तमाम लोग मुझसे मिल जाएं, अहंकारी शासन को बदलने के बदले अपने को बदलने लगें और मेरी कविता की नकलें अकविता जाएं। और बाद में वो इसी कविता में कहते हैं कि जब वो कविता लिखें तो आधुनिक हो जाएं, जिसके बाद बाभन बाभन रहे, बनिया बनिया, कायथ कायथ रहे, जब कविता लिखे तो आधुनिक हो जाए, खीसे बादे जब कहो गादे। तो जब एक एक व्यक्ति अपनी जातीय और वर्गीय अस्मिताओं के साथ किसी कर्म में प्रस्तुत है तो उससे उपजने वाले संदर्भ को कैसे अनदेखा किया जा सकता है। इतना ही नहीं, Raghuvir Sahay की एक कविता और है जिसमें वो कहते हैं कि जब मिलो तिवारी से हंसो क्योंकि वह तिवारी है, जब मिलो शर्मा से तो भी हंसो क्योंकि वह भी तिवारी है, जब मिलो मुसद्दी से तो खिसियाओ, जाति पात से परे रिश्ता अटूट है राष्ट्रीय झेप का, जहां जाति नहीं वहां झेप। जब जाति व्यक्ति व्यक्ति के बीच में संबंध सामान्य नहीं बनने दे रही, व्यक्ति और संस्थाओं के बीच में एक प्रभावी सत्ता के रूप में मौजूद है, तो उसके प्रश्न को नजरअंदाज कैसे किया जा सकता है। लेकिन ये अपने आप में एक शोध का विषय है कि बाकी रचनाकारों ने जाति के प्रश्न की गंभीरता को इतनी इतनी शिद्दत से महसूस क्यों नहीं किया और उसको अभिव्यक्त क्यों नहीं किया। इतना ही नहीं, स्त्रियों की समानता और सुरक्षा के बीच एक गहरा अंतर्विरोध है। इसको इस रूप में समझा जा सकता है कि शादी स्त्रियों के लिए एक बड़ी सुरक्षा है, लेकिन शादी होने के बाद क्या उसकी स्वतंत्रता भी उसी तरह से अक्षुण्ण रह सकती है? तो हमारे यहाँ की सत्ताएं इस तरीके से काम करती हैं कि एक दूसरे को एक दूसरे के विपरीत खड़ी कर देती हैं। तो उसकी सुरक्षा और स्वतंत्रता के बीच गहरा फर्क है। इसे समय-समय पर बहुत सारे रचनाकारों ने अपने-अपने तरीके से व्यक्त किया है। Raghuvir Sahay ने सीढ़ियों पर धूप में वो कविता संकलित है उन्नीस सौ चौवन में, नारी विचारी है पुरुष की मारी है, तन से क्षुधित है मन से मुदित है, लपक कर झपक कर अंत में चित है। मतलब उसकी नियति है कि वो कुछ नहीं कर सकती है, वो आश्रित है पुरुष पर। उन्नीस सौ बावन में एक कविता लिखी थी उन्होंने, पढ़िए गीता, वो भी सीढ़ियों पर धूप में ही संकलित है। पढ़िए गीता बनिए सीता, फिर इन सब में लगा पलीता, किसी मूर्ख की हो परिणीता, निज घर बार बसाइए। ये Raghuvir Sahay की कहा जाए कि साठ से पहले की कविताएं हैं, नई कविता के दौर की कविताएं हैं। Raghuvir Sahay ने हंसो हंसो जल्दी कविता संग्रह में एक कविता लिखी है भय। उसमें कहते हैं कि कितनी सचमुच है यह स्त्री, वह जवानी में बहुत कष्ट उठा चुकी है और थोड़े-थोड़े लगातार स्नेह के बदले एक पुरुष के आगे झुककर चलने को तैयार हो चुकी है। ये Raghuvir Sahay की नई कविता का साठोत्तरी कविता में पर्यवसान है। यहाँ वो केवल स्वतंत्रता और सुरक्षा के बीच का जो कॉन्फ्लिक्ट है उस तथ्य का उद्घाटन नहीं करते, अपितु सत्ता कैसे काम करती है उसके तरीकों को पकड़ते हैं। वह कुछ पुरुषों को जानती है जिन्हें उसका पति जानता है और यह मानती है कि वह उनसे उसी के कारण सुरक्षित है। अब देखिए, पत्नी और पति दोनों के रिश्तों के बीच जो चीज काम कर रही है वो भय है, लेकिन उभर कर क्या आ रहा है? स्नेह। सत्ताओं के काम करने का ये तरीका है और Raghuvir Sahay इस चीज को बड़ी खूबसूरती से पकड़ते हैं, बहुत संजीदगी से पकड़ते हैं और अपने पूरे कंसर्न के साथ पकड़ते हैं। इसके अलावा ज़्यादातर साहित्यकारों ने ऐसी स्त्रियों का चित्रण किया है जो स्वीकार की जा चुकी स्त्रियां हैं या जो उनके सौंदर्य मानकों के अनुरूप होती हैं। वो एक तरह से कहा जाए कि स्वीकार कर ली गई भी स्त्रियां हैं। बाबा नागार्जुन एक साक्षात्कार में कहते हैं कि नौ यौवना के स्तनों पर तो हर कोई कविता लिखता है, माँ बन चुकी स्त्री के उरोजों पर कविता लिखो तो जानू। बाबा चिंता इतनी ही नहीं है, इससे बहुत आगे है। इस समाज में, इस राष्ट्र में ऐसी भी बहुत सारी स्त्रियां हैं जो पुरुष के सौंदर्य मानकों के अनुरूप हैं ही नहीं, और वो पूरे के पूरे विमर्श से गायब हैं। Raghuvir Sahay जिन स्त्रियों की कुपोषण और गरीबी के चलते बाढ़ मारी गई है, जिन स्त्रियों का शारीरिक विकास पुरुष के सौंदर्य मानकों के अनुरूप नहीं हो पाया है, जो शारीरिक रूप से अपूर्ण है, उन्हें मनुष्य का दर्जा दिलाने का अनवरत काम करते हैं। और उनकी कविताएं एक निरंतर संघर्ष हैं कि कैसे इस तरह की स्त्रियों को, उनकी समस्याओं को केंद्र में लाया जाए और उन्हें मनुष्य का दर्जा मिले। रचनाकार जो कि समाज से जुड़ा होता है, एक पूरी परंपरा का अध्ययन कर डालिए। ये सारी चीजें हाशिए पर फेंकी गई थी और उसे केंद्र में लाने का काम Raghuvir Sahay करते हैं। तो Raghuvir Sahay Hindi कविता को लोकतांत्रिक बनाते हैं कि नहीं बनाते हैं? ज़्यादा वैविध्यपूर्ण बनाते हैं, ज़्यादा डायमेंशनल बनाते हैं। ये Raghuvir Sahay की कविता की ताकत। स्त्री विमर्श का जोर है और स्त्री साहित्यकारों ने बहुत संजीदगी से ये बात प्रस्तुत की है कि हर स्त्री को हर रिश्ते में कोई रिश्ता नहीं मिलता, एक पुरुष ही सामने खड़ा मिलता है। ये बहुत सही बात है कि जब उन्हें एक रिश्ते की ज़रूरत होती है तो भी कई बार उन्हें पुरुष सामने खड़ा मिलता है। लेकिन इस बात के और भी डायमेंशन हैं। जब हम इस बात को इस तरीके से कहते हैं तो हम ये मान लेते हैं कि स्त्रियों के मुद्दे, उनकी प्रॉब्लम्स केवल स्त्रियों के मुद्दे और उनकी प्रॉब्लम्स हैं, जबकि ऐसा नहीं है, वो पुरुषों से भी उसी रूप में जुड़े हुए हैं।
अगर कोई लड़का किसी लड़की को छेड़ता है तो ये स्त्री की सुरक्षा का मुद्दा तो है, लेकिन यह भी पहचान करने की बात है कि उस लड़के के दिमाग में क्या चल रहा है, कहाँ क्या कमी रह गई कि वो इस तरह की मानसिकता को लेकर आगे बढ़ रहा है। तो ऐसा एकांगी मामला नहीं है, स्त्रियों का मुद्दा पुरुषों से भी उसी रूप में जुड़ा हुआ है। इस बात को Raghuvir Sahay आज के 25-30 साल पहले अपनी कविताओं में प्रस्तुत करते हैं। Raghuvir Sahay की एक कविता है उम्र, जिसमें वो कहते हैं कि जब तुम छोटी थी तो तुम्हें रोते हुए देख नहीं सकता था मैं, अब तुम बड़ी हो गई हो और तुम्हें रोते हुए देखता हूँ मैं। ये विडंबना कि उम्र किस तरीके से एक लड़की के जीवन के संदर्भ बदल देता है कि एक पिता अब उसकी ज़िंदगी में हस्तक्षेप नहीं कर सकता है, जो उसे रोते हुए नहीं देख सकता था, अब वो रोती है और वो देखने को विवश है। तो सत्ताएं कई तरीके से काम करती हैं। ऐसा नहीं कि सत्ता का टारगेट केवल स्त्रियां होती हैं, पुरुष भी होते हैं। और इस सत्य को पूरी संपूर्णता में समझने की ज़रूरत है। और मैं फिर कहूँगा, इस तरह के हाशिए के प्रश्नों को, समय से बाहर कर दिए प्रश्नों को केंद्र में लाने का काम Raghuvir Sahay की कविता करती है और पूरे स्वतंत्रोत्तर Hindi कविता के कलेवर को ज़्यादा लोकतांत्रिक बनाने का काम Raghuvir Sahay की कविता करती है। और वो इसी रूप में हमारे सामने एक महत्वपूर्ण कवि के रूप में आते हैं। भाषा का प्रश्न Raghuvir Sahay की कविता में बहुत ही ज़रूरी प्रश्न बनकर उभरा है। Raghuvir Sahay ने जिन दो विषयों पर सर्वाधिक कविताएं लिखी हैं उनमें एक है भाषा और दूसरा है स्त्री। और Raghuvir Sahay ने Hindi भाषा की तुलना भी स्त्री से ही की है कि हमारी Hindi दुहाजू की बीबी है। हालांकि उनकी इस बात को लेकर काफ़ी बवाल हुआ कि भैया दुहाजू कौन है। बावजूद इसके Raghuvir Sahay की यह कविता इस तथ्य को रेखांकित तो करती है कि हिंदुस्तान में Hindi दोयम दर्जे की स्थिति जीने को विवश है।
दरअसल Raghuvir Sahay की चिंता को समझने के लिए उस, उनसे पहले के थोड़ा चिंतकों को समझना यहाँ पर ज़रूरी होता है। महात्मा गांधी कहते हैं कि Hindi का प्रश्न स्वराज्य का प्रश्न है। डॉक्टर लोहिया इस बात को और आगे बढ़ाते हुए कहते हैं कि अगर Hindi नहीं तो हिंदुस्तान की आत्मा का सही दर्शन हमें नहीं मिल सकता है। इसी क्रम में Raghuvir Sahay को समझा जाना ज़रूरी है। यहाँ किसी भाषा से Raghuvir Sahay की कोई दुश्मनी नहीं है, लेकिन जो भाषा दो व्यक्तियों के बीच वर्गभेद पैदा करे, Raghuvir Sahay को उससे तो परेशानी है। जिस भाषा में इस देश का आमजन पूरी जीवंतता के साथ अभिव्यक्त हो सकता है और उस भाषा की इस देश में दोयम दर्जे की स्थिति हो, यह चिंता तो Raghuvir Sahay की चिंता है और जायज़ चिंता है। और ऐसे में अगर वो कहते हैं कि हमारी Hindi दुहाजू की बीबी है, तो गलत नहीं कहते हैं। भाषा को लेकर Raghuvir Sahay की एक चिंता और है। वो कहते हैं कि राजनीतिक कविता वो कविता होती है जिसका कोई संगठित राजनीति फायदा ना उठा सके, और इसलिए वो ऐसी कविता लिखना चाहते हैं जिस कविता के दो अर्थ ना निकलते हों, क्योंकि शासन या सत्ताएं इस रूप में तैयारी कर बैठी हैं कि साथ दो ना दो हाथ उठा, अगर आपको साथ नहीं देना है तो मत दीजिए, बस हाथ उठा दीजिए। Raghuvir Sahay इस तरह की संगठित राजनीति से अपनी कविता को बचाए रखना चाहते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि अगर उन्हें मनुष्यता को बचाए रखना है तो कविता का और राजनीति का तनाव का रिश्ता बना रहना बहुत ज़रूरी है। जनता के पक्ष में आवाज़ उठाना कविता का बहुत ज़रूरी है। अगर उसी का उपयोग राजनीति कर ले गई तो वो राजनीति की कविता नहीं होगी। तो Raghuvir Sahay की एक कविता है दो अर्थों का भय। कहूँगा मगर मुझे पाने दो ऐसी भाषा जिसके, ऐसी बोली जिसके दो अर्थ ना निकलते हों। तो Raghuvir Sahay सत्ताओं की इन चालाकियों का अन्वेषण करते हैं और अपनी काव्य को उनसे बचाने का प्रयास भी समय-समय पर करते हैं।
सत्ताओं का भाषा संबंधी एक रुख और है। वो समय विशेष में शब्दों को खत्म करती है, उनके अर्थों को नष्ट करती है, नए संदर्भ बनाती है, नई परिभाषाएं गढ़ती है। वो दरअसल एक समय में प्रचलित किसी चेतना से किसी पीढ़ी को काट देने का प्रयास होता है। और Raghuvir Sahay की रचना कर्म में इस प्रयास का बहुत गहरा अन्वेषण मिलता है। चूंकि Raghuvir Sahay राजनीतिकर्मी थे, उनका सभा आंदोलनों से लगातार जुड़ाव रहा है। वो एक राजनीति विचारधारा जिसको समाजवादी या सोशलिस्ट पार्टी लोहिया की कहा जाता है, उससे प्रभावित रहे। हालांकि उसके सदस्य कभी नहीं रहे, लेकिन उससे प्रभावित रहे। एक पत्रकार के तौर पर लगातार इस तरह से काम कर रही चीज़ों पे उनकी पैनी निगाह होती है। जैसे रोटी का हक एक लेख है उनका, जिसमें वो कहते हैं कि सबको रोटी मिले यह वाक्य ही लोकतंत्र की परंपरा के विरुद्ध है। उसकी ताकत या कहा जाए कि लोकतंत्र की जो नीयत हो, होनी चाहिए, वो इस वाक्य से बिल्कुल अलग उद्घाटित होती है। वो कहते हैं कि बात ये होनी चाहिए कि सबको रोटी का अधिकार मिले। अधिकार मिलने के बाद उसे किसी के सामने रोटी के लिए हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा और वो स्वतंत्र और एक समान जीवन जी सकता है। तो इस तरह के जुमले Raghuvir Sahay की कविता बहुत संजीदगी से पकड़ती है। जैसे देशी शराब पीने से इतने लोग मरे, वो कहते हैं देशी और विदेशी क्या होता है, मुद्दा ये होना चाहिए कि शराब पीने से इतने लोग मरे। तो किसी भी खबर या किसी शब्द के पीछे या किसी वाक्य के पीछे सत्ताएं किस तरीके से काम करती हैं, इसकी उधेड़ बुन Raghuvir Sahay की कविता में मिलती है। लोग कहते हैं कि राजनीति बुरी हो गई है, वो कहते हैं कि जो बुरी है वो सत्ता नीति है, राजनीति जनजीवन को मानवीय और बेहतर बनाने का साधन है। तो इस तरह के कई प्रयास उनके यहाँ मिलते हैं। Raghuvir Sahay की कविताओं में थोड़ा हताशा और निराशा के स्वर भी देखने को मिलते हैं। वो इसलिए कि चीज़ें जो बदलनी चाहिए थी बदल नहीं पा रही हैं, जनता संगठित होकर विरोध नहीं कर पा रही है, लोकतंत्र का जो मैकेनिज्म बनना चाहिए वो बन नहीं पा रहा है। इसको लेकर Raghuvir Sahay की कविताओं में एक आक्रोश, एक तलखी आती जाती है, जो शुरुआती दौर में निराशा तो नहीं हताशा होती है, लेकिन अंत तक पहुँचते पहुँचते लोग भूल गए हैं कविता संग्रह तक जाते जाते कहीं कहीं निराशा का थोड़ा बहुत पुट उनकी कविता में ज़रूर मिलने लगता है। इसे कवि का कंसर्न ही समझना चाहिए कि जो चीज़ें बदलनी चाहिए वो नहीं बदल रही हैं, इसलिए उसके मन में एक क्षोभ और उससे उपजती निराशा तो मौजूद है। Raghuvir Sahay ने <clears throat> शुरुआती दौर में सहज प्रवाहमान भाषा का प्रयोग किया, जिसकी तरफ अज्ञेय ने सीढ़ियों पर धूप कविता संग्रह की भूमिका में इशारा किया था, सहज प्रवाहमान भाषा। लेकिन जैसा मैंने कहा कि Raghuvir Sahay पूरी कोशिश के साथ अपनी नई कविता का साठोत्तरी कविता में परिवसान कराते हैं और इस बीच में उनका कंसर्न और गहरा होता जाता है। तो ऐसे में उन्हें एक ऐसी भाषा की तलाश थी जिसे वो पूरी प्रामाणिकता के साथ, जिसमें वो अपनी अनुभूति को अभिव्यक्त कर सकें। और इसके लिए Raghuvir Sahay की कविता कविता की गद्य भाषा की तरफ मुड़ती है और ये पूरे Hindi, स्वतंत्रोत्तर Hindi साहित्य में कविता की गद्य भाषा का जितना बढ़िया प्रयोग Raghuvir Sahay ने और शमशेर ने किया है, उतना बढ़िया प्रभाव या उतना बढ़िया प्रयोग और किसी कवि ने नहीं किया। दरअसल ये कवि की चिंता थी कि उसकी अनुभूतियां बहुत प्रमाणिक ढंग से प्रस्तुत हों, उसमें कोई काट-छांट ना की जा सके, और इसके लिए वो निरंतर काव्य की गद्य भाषा की तरफ मुड़ा। और बाद में तो कई सारी कविताएं ऐसी मिलती हैं कि बिल्कुल गद्य की शैली में पूरी तरह से लिखी हुई हैं, लेकिन अव्ययों के प्रयोग से, निशानों और चिन्हों के प्रयोग से Raghuvir Sahay ने उन कविताओं का भी कवितापन बचाए रखा है। और ये Raghuvir Sahay की बड़ी शिल्प चेतना है, या कहा जाए कि ये उनकी भाषा की बड़ी शक्ति है।
चूँकि Raghuvir Sahay पेशे से पत्रकार थे, इसलिए खबर की भाषा भी उनकी कविताओं से जुड़ती है। जैसे सात सौ मर गए कहता है अखबार, या फिर जाड़ा आया फिर गर्मी आई, लोगों के लू से आ, पाले से लू से मरने की खबर आई, न जाड़ा ज़्यादा था न गर्मी, तो कैसे मरे लोग। तो इस तरह की जो खबर खबर देने वाली जो एक भाषा है वो भी Raghuvir Sahay के काव्य में हमें दिखाई पड़ती है, जिसका सीधा सा संबंध उनके पेशे से है। इसीलिए उनकी कई कविताएं घटनाओं पर बनती हैं और वो कहा जाए कि स्वतंत्रोत्तर Hindi कविता में इकलौते ऐसे कवि हैं जो घटनाओं पर इतनी कविता बनाते हैं। तो जाहिर सी बात है कि वहाँ पर खबर की भाषा या कहा जाए कि खबर की गद्य भाषा का आना स्वाभाविक था। Raghuvir Sahay अपने शिल्पगत प्रयोगों में व्यक्तिवाचक नामों का प्रयोग करते हैं। उनके काव्य में वाजपेयी, मोरारजी, नेहरू जैसे इतिहास प्रसिद्ध नाम मिल जाएंगे, लोहिया। तो उनके काव्य में महंगू, मैकू, नरेन, रामदास, रामलाल जैसे ऐसे नाम भी मिलेंगे जो एक खास वर्ग का प्रतिनिधित्व करते हैं। और Raghuvir Sahay इन दोनों वर्गों के प्रतिनिधि पात्रों को आमने सामने रख देते हैं और उनसे कॉन्फ्लिक्ट पैदा करते हैं। और Raghuvir Sahay जो अपनी अनुभूतियों में बहुत जटिल कवि हैं, इस तरह के प्रयोगों से संप्रेषणीय होते जाते हैं, क्योंकि दो तरह की जीवन स्थितियां, दो तरह के लोग आमने सामने हैं और उनके कार्य व्यवहार से एक संदर्भ निकल रहा है जिसे पाठक आमतौर पर ग्रहण कर लेता है। काव्य की दृश्य भाषा एक उनका और शिल्पगत प्रयोग है, जिसमें उन्होंने <clears throat> इस तरीके से कविताओं को लिखा है कि एक दृश्य हमारे सामने आ जाता है। उनकी कविता है रामदास, उसका उदाहरण लिया जा सकता है। निकल गली से तब हत्यारा, आया उसने नाम पुकारा, हाथ तौल कर चाकू मारा, छोटा लोहो का फुव्वारा, कहा नहीं था उसने आखिर हत्या होगी। तो गली से निकलने का बिंब, हाथ तौल कर चाकू मारने का बिंब, एक पूरा दृश्य हमारी आंखों के सामने उभर जाता है। ये Raghuvir Sahay इस तरह के प्रयोगों से अपने काव्य को, अपनी जटिल अनुभूतियों को संप्रेषणीय बनाते हैं। और इन बिंबों की, प्रतीकों की एक लंबी श्रृंखला है जो Raghuvir Sahay की कविता में मौजूद है। और उनके बारे में बस जो एक बात कही जाती है वही कहना यहाँ ठीक रहेगा कि नई कविता में जिन जिन कवियों ने अपने काव्य मुहावरे विकसित किए उसमें Raghuvir Sahay का नाम प्रमुख है। तो Raghuvir Sahay मुख्यतः लोकतंत्र के कवि हैं, लोकतांत्रिक जीवन मूल्यों में आस्था के कवि हैं।
और भारतीय जीवन स्थितियों के हिसाब से लोकतंत्र को सर्वाधिक बेहतर व्यवस्था मानते हैं। ठीक है कि लोकतंत्र की अपनी कमियां हैं, लोकतंत्र में एक खास तरह की वर्गीय और जातीय मानसिकता हावी है, लेकिन लोगों के वैविध्य का जितना सही प्रतिनिधित्व लोकतंत्र कर सकता है उतना और कोई तंत्र नहीं कर सकता है। इसलिए Raghuvir Sahay अपनी कविता में एक लोकतांत्रिक रुझान और उस सेटअप के प्रति एक विश्वास लिए हुए हैं।
तो मित्रों, इन्हीं शब्दों के साथ आज के व्याख्यान को यहीं विराम देते हैं। और जिस तरह से आपने देखा कि Raghuvir Sahay कई तरह के प्रयोग करते हैं और अपने समय को या उस समय जो घटनाएं घट रही थी उसको अपने काव्य में स्थान देते हैं, तो निश्चित तौर पर एक जुड़ने का, जैसा कि सत्यप्रकाश जी बता रहे थे, उस समय के समकालीन परिस्थितियों से, उस तरह उस समय के स्थिति से लोगों से जुड़ रहे थे, तो एक लोकप्रिय कवि के तौर पर उन्हें स्थापित किया और आज हम उन लोग उनका उनकी किताब काव्य रचना को काफ़ी गहराई से समझने की कोशिश कर रहे हैं और पढ़ते हैं, तो ये अच्छी बात है। आप सबको धन्यवाद और आपकी ओर से Dr. Satya Prakash Singh जी को भी बहुत बहुत धन्यवाद, जिन्होंने काफ़ी सरल भाषा में एक हम लोग को दृष्टि देने की कोशिश की डॉक्टर Raghuvir Sahay की कविता को कैसे हम लोग पढ़ें और जानें। Thank you very much.